C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत है कक्षा 5 की पाठ्ट्य पुस्तक हमारे आसपास का बीसवाँ पाठ किसके जंगल प्रिष्ट संख्या 182 यहां एक चित्र दिखाया गया है जिसमें एक महिला के साथ कुछ बच्चे पोटली लेकर जंगल में जा रहे हैं जंगल की बेटी सोच सकते हो कि यह बच्चे पोटलिया लेकर जंगल में क्या करने जा रहे होंगे जानोगे तो तुम्हारा मन भी चाहेगा तुम ऐसे करो असल में यह बच्चे जंगल में जाकर कोदते दोडते पेड़ों पर चड़ते हैं अपनी कुड़क भाशा में गीत गाते हैं गिरे हुए फूल पत्ते बीन कर मालाएं गुलदस्ते बनाते हैं जंगली फलों का मजा लेते हैं तरह तरह के पक्षियों की बोली निकालते हैं इन बच्चों के साथ होती हैं इनकी प्यारी दीदी सूर्य मनी सूर्य मनी हर अविवार बच्चों को जंगल में ले जाती है जारखंड के इन जंगलों में घूमते समय सूर्य मनी बच्चों को वहां के पेर पौधों और जानवरों की पहचान कराती है बच्चों को जंगल में लगी ऐसी क्लास में हूँ मजा आता है जंगल को पढ़ना, किताबे पढ़ने जितना ही जरूरी है कहती हैं सूरे मनी वे कहती हैं हम आदिवासियों की जिंदगी जंगलों से ही जुड़ी है अगर जंगल नहीं बचेंगे तो हम भी नहीं बचेंगे प्रिष्ट 183 चर्चा करो तुम्हें क्या लगता है जंगल क्यों होते हैं? कहीं बहुत सारे पेड उगाए गए हूं तो क्या वह जंगल बन जाता है? पता करो और लिखो पेडों के अलावा जंगल में और क्या क्या होता है? क्या सभी जंगलों में एक ही तरह के पेड होते हैं? तुम कितने पेड पहचान लेते हो? सूर्य मनी कहती हैं अगर जंगल नहीं बचेंगे तो हम भी नहीं बचेंगे ऐसा क्यों? सूर्य मनी का बचपन बचपन से ही सूर्यमणी को जंगल से बहुत लगाव था वह स्कूल जाने का सीधा रास्ता छोड जंगल के रास्ते से आती जाती थी सूर्यमणी के पिता की छोटी सी खेती थी उनका पूरा परिवार पास वाले जंगल से जड़ी बूटी गठी करके बाजार में बेशता था उनकी माँ बास से टोकरी बुनकर और गिरे हुए पत्तों से पत्तल बना कर बेशती थी पर जब से शंबू ठेकेदार आया जंगल से एक पत्ता उठाना भी मुश्किल हो गया था सूर्यमणी के गाउं के लोग ठेकेदार से डरते थे पर बुधियामाई नहीं डरती थी वह कहती इन जंगलों पर हम आदिवासियों का हक है हम इनके रखवाले हैं खेकेदार की तरह हम जंगल काडते नहीं हैं हमारे लिए तो जंगल हमारा सांजा बैंक है मेरा या तेरा नहीं जितनी जरूरत है उतना ही हम जंगल से लेते हैं जंगल का खजाना हम लूटते नहीं हैं प्रिष्ट 184 चोटी सी खेती के सहारे घर चलाना मुश्किल हो रहा था सूरे मनी के पिता काम की तलाश में शहर के पास ही रहने लगे पर फिर भी हालात नहीं बदले कभी खाना होता कभी नहीं मनिया चाचा अपनी पंसारी की चोटी सी दुकान से कभी कभी सूरे मनी के घर अनाज भेज दिया करते उन्होंने कोशिश करके सूरे मनी का दाखिला बिशनपुर गाउं के स्कूल में करा दिया उसे वहीं रहकर पढ़ना था स्कूल से ही फीज, खाना, कपड़े, किताबें सब कुछ मुफ्त मिलने वाला था पर सूरे मनी को अपना गाउं जंगल छोड़ कर दूर जाना पसंद ना था पढ़ोगी नहीं तो भूखों मरोगी मनिया चाचा ने समझाया भूखों क्यों? यह जंगल है न? सूरे मनी का जवाब तयार था अरे पगली, हम आदिवासियों को अपने जंगलों से हटाया जा रहा है कहीं ख़दान खोद रहे हैं, कहीं बांध बना रहे हैं जंगल के अधिकारी भी सोचते हैं, जंगल उनके हैं मेरी मान पढ़ लिख कर काईदा कानून समझेगी, तो शायद जंगल बचा पाएगी छोटी सूरे मनी, मनिया चाचा की बात कुछ-कुछ समझ पाई सोचो और लिखो तुम किसी को जानते हो जिसे जंगल से बहुत लगाव है? ठेकेदार ने सूरे मनीगे गाउं वालों को जंगल में जाने से रोका सोचो, क्यों? क्या तुमारे आसपास कोई ऐसी जगा है, जो तुम सोचते हो सभी के लिए होनी चाहिए पर वहाँ जाने से लोगों को रोका जाता है चर्चा करो तुम्हें क्या लगता है जंगल किसके है? बुदिया माई ने कहा जंगल तो हमारा सांजह बैंग है ना तेरा ना मेरा क्या कोई और ऐसी चीज़ है जो हम सब का सांजह खजाना है कोई उसका ज्यादा इस्तेमाल करे तो सभी को नुकसान होगा सूरे मनी का सफर बिशनपुर गाउं का स्कूल देखते ही सूरे मनी का मन खेल उठा स्कूल घने जंगल के पास जो था स्कूल में सूरे मनी ने खुब मेहनत की और स्कॉलर्शिप यानी वजीफा लेकर भी ये पास किया प्रिष्ट 185 वह गाउं की ऐसी पहली लड़की थी कॉलेज में उसकी पैचान वास्वी दीदी से हुई जो पत्रकार थी उनके साथ मिलकर सूरे मनी जहार खंड जंगल बचाओ आंदोलन का काम करने लगी इस काम के लिए उसे जगा जगा दूर शेहर में जाना पड़ता उसकी पिताजी को यह बात पसंद ना थी पर सूरे मनी ने जंगल बचाने का काम भी जारी रखा और गाउंवालों के हक के लिए भी लड़ना शुरू किया इसमें उसका साथ दिया उसके बचपन के साथी विजय ने सूरे मनी का एक सपना था कि वह अपने कुड़क समाज की पहचान बनाए आदिवासी होने पर जो गर्व उसे महसूस होता है वह सभी गाउंवालों को भी हो सूरे मनी का एक और साथी था मिर्ची जो दिन रात उसके साथ रहता सूरे मनी अपने सपने और मन की हर बात उसे बताती मिर्ची सुनता और कहता चीं चीं सोचो और लिखो क्या तुम्हारा ऐसा कोई साथी है जिसे तुम अपने मन की हर बात बता सकते हो कई लोग जंगल से इतनी दूर हो गए हैं कि अक्सर आधिवासियों की जिंदगी नहीं समझते कुछ तो उने जंगली भी कह देते हैं ऐसा कहना सही क्यों नहीं है आधिवासी कैसे रहते हैं? इस बारे में तुम क्या जानते हो? लिखो और चितर बनाओ क्या तुम्हारा कोई आधिवासी दोस्त है? उससे जंगल के बारे में तुमनी क्या क्या सीखा? सूर्य मनी का तोरांग सूर्य मनी 21 साल की थी जब उसने वास्वी दीदी और कई लोगों की मदद से एक केंद्र खोला उसनी इस जगा का नाम रखा तोरांग कुड़क भाषा में तोरांग का मतलब है जंगल प्रिष्ट 186 सूर्य मनी चाहती थी कि लोग त्योहारों पर अपने गीत गानों को गाएं उन्हें भूले ना और अपने पहनावे को चाव से पहनें जड़ी बूटियों की समझ और बास की चीज़े बनाने की कला भी बच्चे सीखें अपनी स्कूल की भाषा तो सीखें ही अपनी कुड़क भाषा का रिष्टा भी उससे जोड़ें यह सब तोरांग केंद्र में होता है तो रांग में कुड़क समाज और अन्य आदिवासियों की खास किताबों को संभाल कर रखा गया है गाने बजाने की कई चीज़ें जैसे बासुरी, तरह-तरह के धोल ये भी हैं कहीं अन्याय हो रहा हो, किसी को डर हो कि उसकी जमीन हडप ली जाएगी कोई रोजगार चिन जाने से परेशान हो, जिस किसी को भी मदद की जरूरत होती, वह सूरे मनी की मदद लेता सूरे मनी सब के हक के लिए लड़ती है सूरे मनी ने अपने साथी विजे के साथ शादी कर ली है दोनों साथ में काम करते हैं आज उनके काम को कई लोग सरहते हैं उन्हें विदेश भी बुलाते हैं उनके अनुभवों से सीखने के लिए जंगल के नए कानून बनाने के लिए भी आज वहां लोग अपनी आवाज उठा रहे हैं जंगल अधिकार कानून 2007 यह कानून आदिवासियों को जंगल पर उनका हक दिलाता है जो लोग कम से कम 25 साल से जंगल में रह रहे हैं उनका वहां के जंगल और वहां पैदा होने वाली चीजों पर हक है उन्हें जंगल से हटाया ना जाए जंगल बचाने का काम भी उनकी ग्राम सभा करे प्रिष्ट 187 सोचो क्या तुम ऐसे किसी और व्यक्ति को जानते हो जो जंगल के पेड़ पौधों के लिए काम करते हैं तुम्हारा अपना सपना क्या है सपना पूरा करने के लिए तुम क्या करोगे अखवारों में से जंगल की खबरें इकठी करो क्या जंगल कटने के कारण मौसम पर प्रभाव के बारे में कोई खबर है क्या तो रांग में सूरे मने अपने आदिवासी, रहन सहन, निर्ते संगीत को जिंदा रखने के लिए बहुत कुछ करती है क्या तुम अपने समुदाई के लिए ऐसा कुछ करना चाहोगे तुम किस चीज को बचाए रखना चाहोगे पढ़ो और बताओ ओडिशा के एक स्कूल की दस्मी क्लास की लड़की सिकिया ने वहां के मुख्य मंत्री को पत्र लिखा उसका एक हिस्सा सुनो हम आदिवासियों के लिए जंगल ही सब कुछ है हम एक दिन भी जंगल से दूर नहीं रह सकते तरकी के नाम पर जंगल में सरकार द्वारा बहुत से प्रोजेक्ट्स चलाई जा रहे हैं कहीं बांध बन रहे हैं तो कहीं फैक्टरी जंगल जिस पर हमारा अधिकार है हमसे छीना जा रहा है इन प्रोजेक्ट्स के चलते यह सोचने की जरूरत है कि हम आदिवासि कहां जाएंगे और रोजी रोटी का क्या होगा इन जंगलों में रहने वाले लाकों जानवर कहां जाएंगे अगर जंगल ना रहे खानों में से अलिमिनियम जैसे खनिश निकाल कर जमीन को खोकला कर दें तो बचेगा क्या सिर्फ दूशित हवा और पानी और मीलों दूर तक फैली बंजर जमीन यह था सिकिया का पत्र मुख्यमंत्री के नाम अब बताओ क्या तुम्हारे आसपास कोई ऐसा काम चल रहा है क्या कोई फैक्टरी है उसमें किस तरह का काम होता है फैक्टरी की वजह से जमीन और पेडों पर कोई असर पड़ रहा है क्या वहां के लोगों ने भी इस बात को उठाया है प्रिष्ट 188 इस प्रिश्ट पर भारत का नक्षा दिया गया है, जिसमें दिखाया गया है कि भारत में कहां कहां जंगल हैं और कहां नहीं पता करो और लिखो कि नक्षा किस बारे में है तुमने सिखिया कि चिठी सुनी नक्षे में देखो उडिसा कहा है क्या उडिसा के किसी किनारे पर समुद्र है समुद्र कैसे पहचाना नक्षे में और कौन-कौन से ऐसे राज्ये हैं जिनके किसी किनारे पर समुद्र है नक्षे में सूर्य मनी का राज्य जारकंड कहां है नक्षे में जंगल कहां कहां है कैसे पहचानोगे ये कैसे पहचाना कहां ज्यादा घने जंगल है और कहां कम घने जंगल है नक्षे में कौन सा राज्य है जहां सबसे ज्यादा घने अगर कोई मद्य प्रदेश में है तो देश की सबसे ज्यादा घने जंगल उसकी किस दिशा में होंगे। उन राज्यों के नाम लिखो। मिजोरम में खेती की लॉट्रे। जारकंड के जंगलों के बारे में तुमने सूर्य मनी की कहानी में पढ़ा। अब तुम मिजोरम राज्य के पाहाणों पर कैसे जंगल होते हैं, वहाँ लोग कैसे रहते हैं, कैसे खेती करते हैं, इसके बारे में पढ़ो। टन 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 टन, स्कूल चूटने की गंटी बस्ते ही, लॉम्टे आ, डिंगा, डिंग की मा, इन्होंने अपने बस्ते उठाए और चल दिये घर की ओर। बीच में सभी ने पानी पिया, वहीं पर रखे बांस के बने कप में, आज सभी बच्चे ही नहीं, उनके साय मसर भी गाउं पहुँचने की जल्दी में हैं, आज शाम गाउं की खास सभा बैठने वाली है, इस साल किस परिवार को खेती की कितनी जमीन मिलेगी, इसकी करने का मौका मिलता है, बांस के एक सुंदर बरतन को हिला कर उसमें से एक परची निकाली गई, वाह, साय मसर के परिवार का नंबर पहला आया, वे बोले, जूम खेती की पहली परची मेरे परिवार के नाम आई है, यह मेरे लिए खोशी की बात है, मगर इस साल हम ज्यादा जमीन नहीं ले पाएंगे, पिछली बार मैंने ज्यादा जमीन ले ली थी, और मैं अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर पाया था, मेरी बहन जीरी की शादी के बाद, स्कूल की नौकरी के साथ, अकेले खेती का काम करना मेरे लिए मुश्किल है, सायरा सर ने तीन तीन जम जितनी जमीन में बोते हैं, उसे ही एक टीन जमीन बोलते हैं, धीरे धीरे ऐसे ही लोटरी से गाउं के सभी परिवारों को खेती के लिए बाकी जमीन मिल गई, पता करो, नक्षे में मिजोरम और उसके आसपास के राजियों के नाम पढ़ो, तुमने जमीन को टीन से नापन का तरीका पढ़ा जमीन को नापने के और तरीके क्या-क्या है स्कूल से आते हुए बच्चों ने रास्ते में बास के बने कप से पानी पिया तुम्हें क्या लगता है जंगल में कप किसने बना कर रखा होगा और क्यों जंगलों की सुरक्षा के लिए क्या-क्या किया जा सकता है जूम-खेती जूम-खेती का तरीका निराला है एक फसल कटने के बाद जमीन को कुछ साल तक आराम करने देते हैं उसमें खेती नहीं करते इस जगह जो बांस या जंगल उग जाता है उसे उखारते नहीं बस गिरा कर जला देते हैं यह राख जमीन में खाद का काम करती है जमीन को जलाते हुए आसपास के पेड ना जलें जंगलों को नुकसान ना पहुँचे यह भी देखना पड़ता है फिर जब इस जमीन में खेती की बारी आती है तो जमीन को जोता नहीं जाता मिट्टी को हलके से हिला कर बीज छिड़क देते हैं एक ही खेत में अलग-अलग तरह के बीज जैसे मकई, सबजियां, मिर्च और चावल बोय जाते हैं फसल की समय भी अंचाही घास और पौधों को उखारते नहीं हैं, उन्हें गिरा देते हैं, ताकि वे जमीन की मिट्टी में मिल जाएं इससे भी जमीन उपजाव बनती है अगर किसी परिवार में किसी कारण, खेती का काम पिछड जाता है, तो दूसरे लोग मदद के लिए आ जाते हैं प्रिष्ट 191 बस उस परिवार को उन्हें खिलाना पड़ता है मुख्य फसल चावल की ही होती है फसल तयार होने पर उसे घर ले जाना पीठ तोड मेनत का काम है सड़कीं तो हैं ही नहीं बस उचे नीचे पहाड है पीठ पर ही लादगर सारी फसल इन रास्तों से घर तक लानी पड़ती है कई हफते लग जाते है फसल पकने पर गाउं में सबसे बड़ा त्योहार मनाया जाता है सब साथ में खाना पकाते हैं, खाते हैं और मजे करते हैं चेराव नाच भी करते हैं इस नाच में जमीन पर बास की डंडी लेकर दो-दो लोगों की जोडी आमने सामने बैठती है धोल की ताल पर डंडियों को जमीन पर पीठते हैं डंडियों के बीच लोग एक कतार में खड़े होकर कूदते हैं और नाचते हैं चराव नाच के बारे में पता करो, कक्षा में नाच करो मिजुरम में लगभग तीन चौथाई लोग जंगलों से जुड़े हैं मुश्किल जीवन जीते हुए भी लगभग सभी बच्चे स्कूल जाते हैं यहाँ एक चित्र दिया गया है जिसमें बच्चे मस्ती से पत्तों से सीटी बजा रहे हैं ऐसी कई सीटीयां तुमने भी तो बनाई हैं हम क्या समझे? भासकर भाई की खेती और जून खेती में क्या समानता है और क्या फर्ख है? सूर्य मने को जंगल से बहुत लगाव था अपने शब्दों में समझाओ क्यों? जून खेती में तुम्हीं क्या कोई बात अनोखी लगी? किस के जंगल? अभी आप सुन रहे थे कक्षा 5 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का बीस्वा पाठ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत